नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसे जैसे Android smartphone पुराने होते जाते हैं धीरे धीरे इनमें support भी मिलने बंद हो जाते हैं। फ़ोन अगर काफ़ी पुराना हो गया है तो इसमें ज़रूरी चीज़ें भी काम करना बंद कर देती हैं। ऐसी ही एक रिपोर्ट आ रही है कि अगर आपके पास Android 7.1.1 Nougat से पहले का वर्जन है तो इसमें ब्राउजिंग करने में प्रॉब्लम होगी, वेबसाइट लोड नहीं होंगे और एरर भी मिल सकता है। Android Police की एक रिपोर्ट के मुताबिक Android 7.1.1 Nougat से पुराने वर्जन पर चलने वाले Android smartphone में secure websites नहीं खुल पाएंगे। मतलब ये है कि अगर secure website नहीं खुल पाएगी, यानी एक तरह से ब्राउजिंग नहीं कर पाएंगे। Website certification authority Lets Encrypt के मुताबिक अगले साल से पुराने Android smartphone में HTTPS वाली secure website या तो खुलनी बंद हो जाएगी या पूरा कंटेंट लोड नहीं होगा। लेकिन ऐसा क्यों? Lets Encrypt certification authority है जो इंटरनेट सिक्योरिटी रिसर्च ग्रुप यानी ISRG के अंतर्गत काम करती है। ISRG websites को ट्रांसपेरेंट लेयर सिक्योरिटी इंक्रिप्शन यानी TLS provide करती है। दुनिया भर की 225 मिलियन website Lets Encrypt का सर्टिफिकेशन यूज करती हैं। चूंकि Lets Encrypt की फ्री सर्टिफिकेट देती है, इसलिए लगभग 30% वेब डोमेन्स इसे ही यूज करते हैं। इस कंपनी का आइडेंट ट्रस्ट के साथ किया गया करार 1 सितंबर 2021 को खत्म हो रहा है। बताया जा रहा है कि इसके बाद से Lets Encrypt रूट सर्टिफिकेट के बिना जो भी ब्राउजर और ऑपरेटिंग सिस्टम होंगे वो साइट के साथ काम नहीं करेंगे। ऐसे में इनका जो प्रभाव होगा वो पुराने Android वर्जन पर होगा, यानी जो यूजर Android 7.1 Nougat या इससे पुराना वर्जन यूज कर रहे हैं, certification authority Lets Encrypt ने कहा है कि कुछ सॉफ्टवेयर 2016 से अपडेट नहीं किए गए हैं और इनमें Android 7.1 वर्जन से पहले के Android शामिल हैं। Lets Encrypt ने यह भी कहा है कि कंपनी द्वारा जारी किए गए सर्टिफिकेट को पुराने वर्जन के Android support नहीं करते हैं। आपको बता दें कि लगभग 66.2% Android डिवाइस में 7.1 से ऊपर के वर्जन हैं, लेकिन 33.8% डिवाइस में secure website विजिट करने के दौरान एरर मिल जाता है। Lets Encrypt ने अपने ऑफिशियल ब्लॉग में कहा है कि अगर आप पुराने वर्जन का Android यूज करते हैं तो अपने फ़ोन में फायरफॉक्स ब्राउज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस ब्राउज़र में Android 5 और इससे ऊपर के वर्जन का support दिया गया है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।